हेलो फ्रेंज मैं अनामिका मेरे कीसिन में आप सभी का श्वागत है फ्रेंज आज मैं पूरी शेवईया शबजी शलाद की थाली लेकर आई हूं इसे बनाना बहुत ही आशान है शटनने कोई गेश्ट आजाए तो हम ये रेश्पी फटा-फट तयार कर देते हैं देखने में सुंदर, खाने में टेश्टी और शमय भी बहुत कम लगता है तो हमने सिवईया बनाया है आलू परवल की शबजी, ग्रेवी वाली, शुखी भिंडी की शबजी, ककुमबर शलाद और गर्मागरब पूरी शर्व किया है तो फ्रेंड्स ये थाली की रेश्पी हमारी अच्छी दगे, तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सेर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए पूरी सबजी सेवईया के लिए हम दो सबजी बनाएंगे तो शब्जी होगी एक भिंडी के और एक आलू पड़वल की और एक बात ध्यान रखें, ये सब्जी हम बिना लहसुन प्याजवाला बनाएंगे तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम सब्जी को छिल के हटा के इर्धो के शुखा लिये हैं अब हम आपको काटना बताएंगे तो हमें दुश्रा प्लेट ले लेंगे और इसमें हम पहले आपको आलू काटना बता दे रहे हैं तो आलू को हम बीच से ऐसे दो पीसे कर लेंगे फिर इसके हम पतले पतले पीस करेंगे क्योंकि ये बड़ी आलू है, छोटी आलू हो, तो इतना करने की ज़रूरत नहीं है, अब हम एक आलू में से छोटे छोटे ऐसे पीसेस करेंगे, ज्यादा बड़ी भी नहीं होनी चाहिए, और ज्यादा छोटी भी नहीं होनी चाहिए, तो ऐसे हम सभी आलू को काट लेंगे, हमने आलू को एक ही साइज का काटा है एक साइज की आलू कटने का मतलब है कि सभी सबजिया एक साथ अच्छी से पक जाती है अब हम आपको परवल काटना बताएंगे तो हमने परवल के छिल के हटा लिये हैं दोनों परवल को काट दिया है अब हम इसको बीच से ऐसे कट लगाएंगे परवल कई तरह से काटा जाता है लेकिन ये मेरा तरीका है तो उसके हमने दो टुक्रे किये और इसके बाद हम इसके बीचों बीच चीरा तो लगाएंगे पर ये लास्ट वाली जो पॉइंट है उसको ज्वाइंट रखेंगे तो ऐसे ही हम सभी परवल को काट लेंगे हम दुसरा परवल की बता दे रहे हैं बीचों बीच हमने काटा उसके दो टुक्रे किये फिर उसके बीच से हमने चीरा लगाया ऐसा करने से क्या होता है सबजी फ्राई कीजिए तो अच्छे से फ्राई होता है ग्रेवी में डालिए तो अच्छे से ग्रेवी आपजॉब करता है तो चलिए हम बाकी के भी पड़वल काट लेते हैं हमने सभी पड़वल को काट लिया अब चलिए हम गैस के तरफ चलते हैं हर गैस के हमने कड़ा ही रख़ लिया है अब हम इसमें डालेंगे एक भड़ा चमच तेल आप जो भी चाइ送 यिढël को अच्छे से गडर्म तेल गर्म हो चुका है अम उसमें डालेंगे जीरा जीरा को हम अच्छे सी चटकने देंगे जीरा चटक चुका है, उसका कलर देख सकते हैं, ब्राउन हो चुका है, अब हम गैस के फ्लेम को श्लो कड़के ही परवल डालेंगे, नहीं तो तेल पूरता है, तो हम धीरे धीरे परवल को फिनारे से छोड़ देंगे, और चलाते हुए इसे हम 5-6 मिलर तक भूनेंगे, यानि कि हमको परवल को शॉप्ट होने तक भूनना है, और भी प्रीप में चलाते रहना है, परवल को हमें चलाते रहना है, परवल को चलाते हुए हमें 5 मिलर तक भूनना है, आपको दिखा रहे हैं, परवल जो है दोनों साइड से अच्छे से भून चुका है, आप देखी सकते हैं, परवल में ऐसे ऐसे धब्ले आये हैं भूनने जैसा, अब हम इसी के साद ये कटा हुआ आलू भी भूनेंगे, तो इसे भी हम 4 से पास दिन अच्छे से भून देंगे, इसे हमें बीख्ली चलाते हुए भूनना है, मेडियम फ्लेम पे हम अच्छे से भूनेंगे, आलू तारने के बार हम अब इसे कभर करते हुए भूनेंगे, जिसके की आलू अपनी पस्ती रहेगी, तो हम इसके उपर कभर करके और दो-दो भीनत पे चला चला के पकाएंगे, धक्कन हटा हटा के हम आलू को प्राई किये हैं, ऐसे हमें चला के हुए, आलू को प्राई किया है, परवल आलू अच्छे से प्राई हो चुछे हैं, अब हम इसे एक दूसरी प्लेट में निकाल लेंगे, अलू परवल प्राई हुआ है, अब हम इसे एक चम्मच से एक प्लेट में निकाल लेंगे, एक्ष्टा तेल हम इसी में रहने रेंगे और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे बहुत ही बढ़निया परवल आलू प्राई हुई है ऐसे प्राई क्यों हुई आलू परवल की सब्दी बहुत ही बेश्टी होती है अब जो तेल बची है उसी में हम एक जमच और तेल डाल देगी और उसमें हम फोरन डालेंगे तो फोरन में हम कड़ी पता अधरक जी से हमें लबे लबे काज लिया है हरी मेच जी से हमने पीच से लोटु प्रे में कट रिया है अब हम इसे एक बड़ चला लेंगे और इसमें हम तमाटर डालेंगे जी से हमने बारी काट लिया है और इसे हम एक बिनाटर चैनली शॉप्ट हुने तकी नहीं ने तमाटर शॉप्ट हो चुका है देख सकते हैं आप अब हम इस एश्टेश पे मसाला एड़ करेंगे तो सबसे पहले हम दो चमस धनिया पॉडर डालेंगे जो चमस हम लाल मीज पॉडर डालेंगे आप अपने पीखा के अनुसार अडेश कर लिए एक चमस सल्दी पॉडर और साथ में हम डालेंगे स्वाथ के अनुसार नमक इन साड़े इंग्रियंच को हम टमाटर के साथ अच्छे से मीज करके और भूनेंगे जरूरत पड़ी तो हम थोड़ा थोड़ा पानी डालके मसाला भूनेंगे तब ही जाके ग्रेवी जो है बहुत ही देल्टी तयार होती है मसाला ग्राई थी तो हम थोड़ा सा पानी डालके और ग्रेवी को अच्छे से पकाएंगे अब देख सेते हैं कितना बढ़िया कलर आया है जब हम ग्रेवी बाली पड़वल बनाते हैं तो ग्रेवी को अच्छे से तयार किया जाता है हमें तो बीना लच्छुन प्यात की तयार करनी है तो हम टमाटर के साथ मसाले को बहुत ही बालकी से भूनेंगे तब जाके यह ग्रेवी वाली सब्सक्राई तेस्टी तयार होगी अब देख सकते हैं अपनी टमाटर जो है मसाले के साथ एकदम मिक्स हो गई है तो यह ग्रेवी बहुत तेस्टी लगेगी अब इस एश्टे पे हम फ्राई किया हुआ आलू और पड़वल डाल देंगे और इसे हम मसाले के साथ हच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक से डेट मिनट वह मसाले के साथ इसे भूण लेगे अब देख सकते हैं कितना बढ़्थियां बढ़र आया है मसाले के साथ हमने सब़़ी भूण लिया है अब हम इसमें पानी डालेंगे तो हमें पानी अंदालर से डालना है पानी डाल रहे हैं क्योंकि पकने के बाद थोड़ी सी ग्रेवी जो है गाड़ी हो जाती है और यह पूरी के साथ खाने में बहुत ही मज़ेडार लगती है तो अब हम सब्सक्राइब कर लिए अब हम कभर करके इसे पांच से छे मिनट तक अच्छी से पकाएंगे तेज फ्लेम पे फिर आपको बताएंगे जब तक परवल की सब्दी पक रही है तब तक हम भिंडी की कटिक कर लेते हैं तो भिंडी को हमने होके सुखा लिया है अब हम इसे एक प्लेट में ऐसे लेंगे उसके आगे वाले पीसे वाले पुआइंट को काट के हटा देंगे और इसको बीच से हम चीरा लगा के ऐसे च शुखी शब्दी बनाएंगे ऐसे ही हम दुश्री सब्दी भी काटेंगे भिंडी की हमने सभी भिंडी को एक साइज का काट लिया है तो चलिए हम अब पडवल की सब्दी चेक कर लेते हैं वो तैयार हो गई होगी सब्दी का हम ढखकर लिटाएंगे अरे वा क्या सुदर कलर आया है अब एक बढ़ हम चला के आपको दिखा दे रहे हैं ऐसे हम सब्दी को एक बार सेख करेंगे कितनी बढ़िया अपनी सब्दी तयार हुई है अब हम इसमें डाल देंगे धर्या पत्ता जिसे हमने बाड़ अब हम इसमें एक चमच घड के गरम मशाला डालेंगे इससे सब्दी की तेश्ट और ही सुंदर हो जाते है गरम मशाला धनिया पिचा डालने के बाद में सब्दी को ज्यादा नहीं पकाना है ज़्ट विक्स करके और गयर्ष के तेन को आफ कर देना है आपको एक बाड फि आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये पिना लेशुन प्याज वाली परवल आलू की हमने ग्रेवी वाली सब्जी बनाई हैं ये बहुत ही बढ़िया तयार होता है तो हम गैस के फ्रेम को आफ कर देंगे और दो मीनर तक हम कभर करके छोड़ेंगे जिससे की करम मशाला अच्छ कर लेंगे के पहले वाली ही कडाई है जिसे हमने क्रीम कर लिया है कराही गरम हो चुकी है अब हम उसमें डालेंगे एक बड़ा चमच सरसो का तेल तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे फोरन यानि की सुखी मिर्जी का फोरन डालेंगे तो मिर्जी को हम दो टुक भींडी की सब्जी में सुखी मिर्ची का फोरन हो और सर्सो का पेल हो तो बहुत ही तेश्टी तयार होता है मिर्च को हम हलकाशा शेकने देंगे आप देख सकते हैं मिर्च का कलर हलकाशा चैंच हुआ है अब हम इसे श्टेज पे भींडी को डाल देंगे ताजी ताजी लिंडी कटी हुई हो जो देखने में इतना सुन्दर लगता है बनाने में ही मज़ा आता है और हम इसे अच्छे से घिस कर लेगे पेर के साथ हिंडी को हम मेडियम फ्लेम पे सलाते हुए भूनेंगे हमें धंकी नहीं बनाना है खुले हम इसे खुनेंगे लिजी को मेडियम में सलाते लगते हैं तो ताजी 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 बनाना प्यार होती है हींडी तो हमें शेयर पाउच मिनटकर भेरск नहीं अब हमानला डॉलेंगे तद हम तो तक से तऴह हर्डी पॉडर डालेंगे वन पूर्ट के बाँव मंचाला को ऐसे चारो तुरफ फक्षार्व में लेंगे जाना में और realizing sì क्यों है ने याउचि एक चमर्चन्या पॉडर आधा चमर्च छल्दी पॉडर सब को हम अच्छा से निक्ष कर देंगे आप देख सकते हैं हर एक भीली में मसाला जो है अच्छे चेक कीकशुका है अब हम फ्लेम एकदम स्लो करके और भीली को दो से तीन में तर होड़ पकाएंगे अब हम स्वर्ध के अंशार नमक दालेंगे तो नमक भी फहलाते हुए डालेंगे मसाला डालने के बाद हम भीली को 2-3 मिनलट तर स्लोक लेविट भुली हैं अब हम डालths इंग्रिजिएन्स टो वह होगा गड़म मसाला मचाला भी हम फेलाके ही डालेंगे और लाश में डालेंगे अम्चुर पॉर्डर डालने से हिंडी की सब्डी बहुत ही सुन्दर पेख्टी होती है अब हम इसे अच्छे से निस करनेंगी अब देख सकते हैं भींडी की सुखी सब्डी हमने कितने बढ़िया से बनाया है कम तेल लगा है भींडी की हडी हडी कटिंग जो है वो दिख रही है अलसे हम अब दो ही मिनद तक पकाएंगे फिल प्लेम को आप करेंगे दो मिनट हो तुके हैं हम एक बार सब्डी को मिक्स कर ले रहे हैं तो आप देख सकते हैं भींडी हरी हरी दिख रही है इसका किती पाहट बेलकुल चला गया है मसाले की पोडिंग भी अठ्थे से हो गई है तो यह है अपनी परफेक्ट भींडी की शुखी सब्डी अब इस एश्टेश पेर हम गयस के फ्लेम को आउप पैलेंगे तो बिंडी की सब्डी तयार हो गई है हमने यह दूसरी सब्डी भीं कंप्लीट कर ली अब सलते हम सेवईया बनाने सिवईया बनने के दिए हम दूसरे पहले पहर के एक कड़ाही रख लिये हैं गयसको हमान कर देंगे कड़ाही को अच्छे से गड़eln होने देगे कड़ाही गरम हो चुकी है अब हम उसमें डालेंगे एक चमस देसी घी सिवया देसी घी में फ्राई किया जाए तो बहुत ही तेश्टी लगता है घी गरम हो चुका है अब हम उसमें ये बाड़ी कटा हुआ ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे और साथ में हमने जो दो इलाईची लिया था उसको दरदरा कूट लिया है उसे भी डाल देंगे घी में ब्राई फ्रूट्स और इलाईची भूने का तेश्ट अलग ही आता है अब हम इसे कुछ सेकेंड के लिए हमें जलने नहीं देना है हलका सा रोष्ट करना है इसे तो आप देख सकते हैं जाई फ्रूट्स रोष्ट हो चुकी है अब हम इसी में डाल देंगे अपनी सिवया और इसे भी हम चलाते हुए दो से ती मिना तक भी देंगे इस सारे प्रोष्ट हमें फ्रिम स्लो करके कर रहा है जिससे की जले नहीं कंट्नियू चलाते हुए हम से वया को भूनेंगे आप देख सकते हैं हमने ड्राइव फ्रोट्स इलाजी के साथ इसी में से वया भून लिया है से वया का कलर कितना सुन्दर आ रहा है एक दम गोल्डेल कलर में अब हम इस स्टेज पर गैस के खेम को आफ कर लेंगे और गड़मा गड़म से वया हम उबाते हुए दूद में डाड़ेंगे आप देख सकते हैं दूसरे फ्लेम के हमने दूद को उबाल लिया है अब इसी में हम गड़मा गड़म फूना हुआ से वया चोड़ेंगे हाँ ध्यान रहें गैस का फ्लेम सुलो कर लेना है और धीरे धीरे से वया चोड़ना है क्योंकि दूद के छीटे नवाए हाथ से तो ऐसे हम धीरे धीरे से वया को दूद में छोड़ देंगे सिवया डालके हमने मिक्स कर लेना है और इसे हमें दो ही मिनट तक दूद के साथ पकाना है अब हम सिवया को चलाते रहेंगे और दूद में पका लेंगे सिवया को हमने दो मिनट तक दूद के साथ पुरबाल लिया है अब हम डालेंगे इसमें शकर तो शबकर आप अपने टेस्ट के अनुशार डालिए, कोई-कोई मीठा सिवया पसंद करता है, कोई-कोई कम मीठा पसंद करता है, तो आप अपने जरूरत के अनुशार डालिए, तो अब हम इसमें डालेंगे केवरा वाटर, ये बाजार में बहुत ही इजली मिल जाता है, इ सिवया बनाए जाती हैं अब हम शक्कर को आधे मिनट तक सिवया के साथ पकाएंगे अब हम गैस के फ्लेम को आफ कर लेंगे ठंधा होने के बाद सिवया गाड़ी होती है तो हम इसे धक के रख देंगे थोड़ी देर बार सर्म करेंगे तब तक हम पूरी की तयारी कर लेते हैं तो हम पूरी के लिए आटा लगा लेते हैं तो हमें ट्रे में आटा डालेंगे एक कटोड़ी आटा यहां पे हम ले रहे हैं आटा को हमने पहले ही छान के रख लिया हैं, अब हम इसमें डालेंगे नमक, नमक हम यहां पे आधा चमच ले रहे हैं और आटे को हम थोड़ा सा ऐसे बीच में जगह बनाके एक चमच तेल डालेंगे तेल को हम आटे के साथ अच्छे से मिक्स कर डिया हैं, अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालके आटा को गुन देंगे वैसे तो आटा गुनने सब को आता है, लेकिन हम थाली दिखा रहे हैं तो आटा गुनना भी दिखा दे रहे हैं थोड़ा थोड़ा हम पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे आटा को हमने मसल मसल के एक बढ़ी असाडो तयार किया है, ना जादा कड़क है ना जादा नरम है, अब हम इसकी पूरी बनाएंगे तो हम आटा का लोई तोडेङे आटा को ऐसे लेना है और ऐसे एक डूल बना के एक साइड की लोई काट लेनी है आपको जितनी बड़ी पूरी बनाने है उतने बड़े-बड़े पेंडे तोड़ लेजेए सबसे पहले लोई को ऐसे मसलना है तो हम यहाँ पे पाल से छेव पुडिया को बना के दिखाएंगे हमने आटे की लोई तैयार कर ले है पूरी के लिए अब हम एक लोई लेंगे और चकले पे ऐसे अंगुलियों से पेस करके बेलन की मदद से हम इसे गोल बेलेंगे पूरी बनाने तो सबको आता ही है पर मैं अपना एश्टाइल दिखा दे रही हूँ तो हम इसी शाइज की पतली-पतली पूरियां बेल के तैयार कर लेंगे दूसरी डोई लेंगे और इसे हम ऐसे घूमाती हुए बेल लेंगे हमने छे से आठ पूरियां बेल दिया है अब हम गैस की तरफ चलते है गैस पर हमने एक कड़ाही में तेल गरम होने के लिए रख दिया है गैस को आउन कर लेंगे सबसे पहले हम तेल कुछ एक करेंगे एक छोटा सा आठा का टुकड़ा लेके हम तेल में डालेंगे आप देख सकते हैं अपनी तेल जो है पूरी के लिए गरम हो चुकी है हमने यह टुकड़ा डाला तो यह तेल के ऊपर आ गया हमें अच्छी खासी तेल गरम चाहिए पूरी के लिए अब हम इसमें एक एक पूरी को लेंगे और बड़ी हिशा उधानी के साद धीर इसे छोड़ देंगे तो आप देखिए कैसे अपनी पूरी खिलते आ रही है पूरी डालते हैं अपनी पूरी के तेल के ऊपर आ गई हमें अगे इसे अब हम इसे उलट के दुसरे साइब से से शेंख लेंगे इतना बढ़िया कलर आया है अपनी पूरी का पूरी शेखने में ज्यादा टाइम नहीं लगता है लेकिन एक बात ध्यान रखिए तभी आप पूरी फ्राई कीजिए तो गैस का फ्रेम तेज होना चाहिए यानि कि तेव एक दम गड़म होनी चाहिए तभी पूरिया ऐसे ख ऐसे हैं दूसरी पूरी को लेले से छोड़ देंगे आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया आपने पूरी भूड रही है बहुतों की सिकायद होती है कि मेले से पूरिया फोलती नहीं है तो हमने आज पूरी शेवईया भिंडी की सबजी आलू पडवल की सबजी शर्ब करने के लिए तयार कर लिया है अब चलिए हम इसे सब करते हैं तो अब हम एक प्लेट लेंगे सबसे पहले हम सवया करेंगे तो यहां पर गर्मागर्म सवया तयार है यह कितनी बढ़िया तयार हुई है आप देख सकते हैं और पूरी के साथ सवया किसको पसंद नहीं है अब हम दुषरे बॉल लेंगे और उसमें हम गरेवी वाली सब्जी सर्ड़ करेंगे ये देख सकते हैं कितनी बढ़ियां बनी हैं हमने आपको बताया था वीना हम लहसुन प्याज का सब्जी गरेवी वाली तयार कड़ करके दिखाएंगी तो हमने सब्जी आलूपड़वल क कि लिए हमने चाह्ष्थ करेंगे हाँ कि ऊध्य को इसमें कंदि की बेख लिए इदम हरी हरी बिना चहिंडी क्ले psychology कितनी बढ़ियां शुक ही सब्दी कर यहार हुई है क्म अकर चलास कर नीए पर कुम्बर तो सब पैसा ढब हम गडमा गडम पूरी शर्व करेंगे तो यहां पे हम चार पूरी शर्व कर रहे हैं, तो यह रही हमारी शेवया, पूरी, दो सब्जी और शलाद के साथ आज की डीश, तो फ्रिंड्स अगर आज की मेरी ये डीश आपको पसंद आए, तो मेरी चैनल को लाइक कीजिए, शब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, और कमिट करना मत भूली, धन्यवाद,